मंड या फिर स्टार्च से क्या अभिप्राय है? मंड या स्टार्च से आप क्या समझते हैं? मंड एक तरह का प्राकृतिक स्रोत है, यह पेड़ पौधों में मौजूद होता है। याद रखिएगा, मंड एक तरह का प्राकृतिक स्रोत है और यह पेड़ पौधों से प्राप्त होता है। मंड आलू आदि फलों में होता है। मंड का दूसरा नाम स्टार्च होता है। यह मुख्य रूप से पादपों में पाया जाता है, पेड़ पौधों में पाया जाता है। इसे आम भाषा में मांड भी कहा जाता है, जैसे चावल का मांड जब इसका उपयोग कपड़ों पर किया जाता है। लोकल भाषा में इसे मार के नाम से भी जानते हैं, जैसे हम लोग कहते हैं चावल का मार या फिर चावल की पानी। ये अक्सर कपड़ों के ऊपर उपयोग में किया जाता है और जब यह कपड़ों में उपयोग किया जाता है तो इसे हम कलफ कहते हैं। खाना पकाने में मंड का उपयोग किया जाता है और यह एक बेस्वाद, गंध रहित सफेद पाउडर के रूप में उपलब्ध होता है।